एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है मेरे प्यारे दोस्तों आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। मेरे प्यारे दोस्त, अगर आप MA first ईयर में हैं और आपने एजुकेशन शिक्षा शास्त्र ले रखा है तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा, क्योंकि वीडियो में जो काफ़ी ज़्यादा मज़ा आने वाला है और वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी होने वाला है। इंपॉर्टेंट इसलिए होने वाला है क्योंकि हम बात करने वाले हैं शिक्षा शास्त्र के पेपर नंबर चार के बारे में। दो हज़ार इक्कीस बाईस का प्रश्न पत्र जो हुआ था उसमें आपका प्रश्न पत्र किस प्रकार से आया था, कौन कौन से प्रश्न करने थे आपको, किस प्रकार से करने थे, इन सारी चीज़ों की बात जानकारी आपको इस वीडियो के अंतर्गत दी जाने वाली है। ठीक है, ये पेपर जो है एक स्टूडेंट ने लिया है, तो उसके उसने ठीक से मतलब इसको खींचा नहीं इसकी फ़ोटो, तो इसमें थोड़ी बहुत धुंधलापन आ रहा है। ठीक है, तो इसको आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर लीजिएगा। और ध्यान दीजिए, मैं मुझे अभी तक एजुकेशन का सेकेंड पेपर नहीं मिल पाया है। अगर किसी के पास सेकेंड पेपर है, डीडी यूनिवर्सिटी से कोई कर रहा है, तो वो आ, मेरे व्हाट्सएप नंबर पे उस पेपर को सेंड कर दे। ठीक है, बात करते हैं चौथे नंबर पेपर। चौथे नंबर पेपर का नाम है methodology of educational research and ethics. ठीक है, बात करते हैं जब आपको पेपर मिल जाएगा तो उसमें एक तरफ आपको टाइम दे दिया जाता है और एक तरफ आपको जो है नंबर्स दे दिए जाते हैं कि आपको कुल कितने नंबर मिलने वाले। तो तीन घंटे का पेपर होता है, सौ नंबर आपको मिलने वाले होते हैं। पेपर दोनों लैंग्वेज में होता है, हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में होता है। आप दोनों में से जिनमें करना चाहें उसमें आप स्वतंत्र हैं। ठीक है, बात करते हैं यहाँ पे आप नोट करके कुछ इंस्ट्रक्शन दे दिया जाता है। यहाँ पे लिखा गया है कुल पाँच प्रश्नों के उत्तर दीजिए। ठीक है, और दूसरा इंस्ट्रक्शन ये बताया गया है कि प्रश्न एक अनिवार्य है। प्रश्न संख्या एक क्या है, अनिवार्य है, उसको आपको कंपलसरी आपको करना ही करना है। तीसरे नंबर जो इंस्ट्रक्शन दिया गया वो कह रहा है कि खंड आ तथा खंड बा, ठीक है, प्रत्येक से दो दो प्रश्नों के उत्तर देने हैं आपको। कितने मेरे प्यारे दोस्त, तो दो दो प्रश्नों के उत्तर देने हैं। और आगे आपको लिखा गया है कि सभी प्रश्नों के अंक समान हैं। क्या है मेरे प्यारे दोस्त, सभी प्रश्नों के अंक समान है। ठीक है, तो देखते हैं पहला प्रश्न आपको जो कंपलसरी है आपको करना ही रहता है, ये इस प्रकार से दिया गया है। इसमें भी कुछ इंस्ट्रक्शन दे दिए गए हैं। जैसे लिखा है निम्नलिखित में से प्रत्येक पर लगभग 200 शब्द में टिप्पणियां करनी है, मतलब आपको एक भी छोड़ना नहीं है और सब पे करने हैं। अब आप यहाँ पे ध्यान दीजिए, आपको एक क्वेश्चन के ऊपर चार नंबर मिलने वाला है। ठीक है, कितना नंबर मिलने वाला है मेरे पास दोस्त, चार नंबर मिलने वाला है। और आपके यहाँ पे टोटल पाँच प्रश्न पूछे गए हैं, तो चार पंचे बीस। ठीक है, कितना हो जाता है मेरे प्यारे दोस्त, बीस नंबर आपको यहाँ से मिल जाता है क्वेश्चन नंबर एक से ही। इसमें कौन-कौन से प्रश्न पूछे गए, पहला ही प्रश्न आपके सामने आ रहा है, शैक्षिक अनुसंधान क्या है आपको यहाँ पे बताना है। ठीक है, समस्या के प्रकार बताने हैं आपको, दूसरा प्रश्न पूछा गया था। तीसरा प्रश्न पूछा गया था जनसंख्या और प्रतिदर्श में क्या अंतर है, ये भी आपको बताना था। चौथा पूछ चौथा आपसे पूछा गया था केंद्रीय प्रवृत्ति क्या है। ठीक है, पांचवा आपसे पूछा गया था अनुसंधान के प्रकार आपको बताने हैं। काफ़ी सरल सरल क्वेश्चन थे, आपको इनका जवाब अच्छे से दे देना था। ठीक है, चलिए अब आपका यहाँ से सेक्शन स्टार्ट होता है। पेपर को दो खंड में बांट दिया जाता है। हालांकि आप लोगों को ने अगर प्रीवियस ईयर पेपर देखा होगा तो हमने अवध यूनिवर्सिटी और लखनऊ यूनिवर्सिटी का डाल रखा था, वहाँ पे पूरे पेपर को तीन खंड में बांटा जाता है। यहाँ पे इस प्रकार से नहीं कराया जाता क्योंकि अपनी अपनी यूनिवर्सिटीज़ में अपना अपना मेथड होता है, अपनी अपनी टेक्निक होती है पेपर करवाने की। ठीक है, लेकिन क्वेश्चन सारे वही सारे आते हैं घूम घुमा के। ठीक है, देखते हैं खंड आ के बारे में बात करें।
खंड आ में भी कुछ आपको इंस्ट्रक्शन अर्थात नोट दे दिए गए हैं। यहाँ पे लिखा गया है कि निम्नलिखित में से किन्हीं दो प्रश्नों के आपको क्या करने हैं, उत्तर देने हैं, और प्रत्येक प्रश्न का उत्तर कितने में होना चाहिए, हज़ार शब्दों से अधिक नहीं होना चाहिए। मतलब आपको एक एक प्रश्न का उत्तर हज़ार हज़ार शब्दों में देना है, हज़ार से ज़्यादा ना हो, कम हो जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। देखते हैं आपसे प्रश्न क्या पूछा गया था। प्रश्न पूछा गया था शिक्षा शास्त्र में अनुसंधान की क्या आवश्यकता है, ये आपको बताना है। उदाहरणों द्वारा यह बताइए कि शैक्षिक अनुसंधान और प्रायोगिक अनुसंधान में शिक्षा शास्त्र विषय को कैसे प्रभावित किया है, ये आपको जवाब देना था एक हज़ार शब्दों में, ठीक है। देखते हैं जो यहाँ पे तीसरा नंबर प्रश्न दिया गया है, केवल दो ही प्रश्न करने थे आपको, ठीक है। चलिए देखते हैं। यहाँ पे लिखा गया है तीसरा नंबर प्रश्न कि शिक्षा के क्षेत्र में क्रियात्मक शोध की क्या आवश्यकता है, ये आपको यहाँ पे बताना था। फिर क्रियात्मक शोध की प्रक्रिया में प्रक्रिया और उसके प्रेरणात्मक कारकों को बताना था, ठीक है। तो ये जो आपका तीसरा नंबर प्रश्न है, आई होप ये भी आपको समझ में आ गया होगा। चौथा नंबर प्रश्न देखते हैं। ध्यान देते चलिएगा कि यहाँ पे आपको प्रत्येक प्रश्न के उत्तर जो हैं देने के बाद आपको यहाँ पे 20 नंबर प्राप्त होने वाला। तो आपने देखा कि पहले नंबर क्वेश्चन जो था, फर्स्ट नंबर क्वेश्चन, वहाँ पे आपको 20 नंबर मिला, ठीक है। यहाँ पे आपको 20 20 दो नंबर करने हैं, 20 20 के दो क्वेश्चन करने हैं, तो टोटल आपके अंक कितने हो गए हैं, 60 अंक। मतलब अगर आप खंड आ और पहला प्रश्न कर लेते हैं तो आपको टोटल यहाँ पे अंक 60 अंक प्राप्त हो जाते हैं, ठीक है। चौथा नंबर प्रश्न कह रहा था कि न्याय दर्श की परिभाषा दीजिए, ठीक है, तथा शैक्षिक अनुसंधान में प्रयोग की जाने वाली न्याय दर्श चयन विधि का वर्णन करना है, ठीक है। यहाँ पे आपको बताना था, ये आपका चौथा नंबर प्रश्न था। पांचवा नंबर प्रश्न, कुछ आपको यहाँ पे सवाल दे दिए गए थे। पहले स्टूडेंट्स के नंबर दे दिए, नाम नंबर दे दिया गया था, फिर मैथ और साइंस में जितने जितने उनको नंबर मिले हैं वो सारी चीज़ों की जानकारी यहाँ पे दे दी गई थी, ठीक है। आगे लिखा है कि नीचे दस विद्यार्थियों के गणित और विज्ञान के प्राप्त प्राप्तांक दिए गए हैं, मतलब वहाँ पे उनको कितना कितना नंबर प्राप्त हुआ है यहाँ पे आपको बताया गया है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे कोटि अंतर विधि से सहसंबंध गुणांक निकालिए, यहाँ पे आपको सहसंबंध गुणांक निकालना था, वो भी कोटि अंतर विधि से, ठीक है। तो ये आपको क्वेश्चन जो है सॉल्व करना था। एक क्वेश्चन जो है ये मैथमेटिक्स से पूछा गया था, इसमें जो थोड़ा बहुत मैथमेटिक्स आता है वहाँ से पूछा गया था, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे जैसे ही आपका खंड आ समाप्त होता है, खंड बा आपका स्टार्ट हो जाता है और यहाँ पे भी आपको नोट करके कुछ इंस्ट्रक्शन दे दिया जाता है। और यहाँ पे भी लिखा गया है कि निम्नलिखित में से किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर देने हैं और प्रत्येक प्रश्न का उत्तर पचास शब्दों, पाँच सौ शब्दों से अधिक नहीं होना चाहिए, ठीक है। और यहाँ पे आपको मेरे प्यारे दोस्त कितने दस दस नंबर मिलने वाले हैं। तो ध्यान दीजिएगा, एक प्रश्न में आपको बीस नंबर मिलते हैं, क्योंकि एक प्रश्न के अंतर्गत जैसे छह नंबर प्रश्न दिया गया है तो इसमें आपको दो प्रश्न पूछ लिया गया है, छह का ए और छः का बी, तो यानी आपको ए बी दोनों करने हैं। ये मत सोचिएगा कि ए छः का ए और बी कर लिया बस दो प्रश्न पूरे हैं, नहीं, छः का ए और बी करना है, फिर सात का भी ए बी करना है, तब आपके दो प्रश्न पूरे होंगे, ठीक है। इस प्रकार से तो दस दस बीस नंबर ये और बीस बीस चालीस नंबर यहाँ से, तो साठ पूरा पहले वो हो गया था, सात चालीस ये, तो अभी टोटल आपको सौ नंबर पूरे यहाँ पे मिल जाते हैं। देखते हैं छठे नंबर का प्रश्न जो है, ए नंबर क्या कह रहा है, ए नंबर प्रश्न आपसे पूछ रहा है कि अनुसंधान की परिभाषा दीजिए तथा उसकी प्रकृति बताइए, ठीक है, ये आपको बताना था, ये दस नंबर का क्वेश्चन था। फिर बी नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि परिकल्पना के स्रोतों की व्याख्या करना है, ठीक है, क्या परिकल्पना के स्रोतों की व्याख्या करना था, ये भी आपका दस नंबर का। तो सातवां नंबर का ए नंबर प्रश्न पूछ रहा है कि संबंधित साहित्य के स्रोतों की व्याख्या कीजिए, ये भी आपका दस नंबर का क्वेश्चन था। और बी नंबर प्रश्न जो है वो कह रहा है कि शोध प्रस्ताव क्या है आपको बताना था, शोध में इसके महत्व पर प्रकाश डालना था, ठीक है। इस प्रकार से ये आपका दो क्वेश्चन यहाँ पे भी हो गया। तो आपको करना है तो सात और आठ इस प्रकार से गिनिएगा, ना कि ये गिनिएगा कि छः में से छः में दो प्रश्न कर लिए बस दो पूरे हो गए, वो आपके मान्य नहीं होंगे, ठीक है, एक ही प्रश्न उनको गिना जाएगा। आठवें नंबर का ए नंबर प्रश्न कह रहा है अनुसंधान में शैक्षिक सांख्यिकी के महत्व पर प्रकाश आपको डालना था, ये दस नंबर का प्रश्न था आपका, ठीक है। और उसके बाद जो आठ नंबर का बी नंबर क्वेश्चन है ये पूरा है, पूछ रहा है कि साक्षात्कार से आप क्या समझते हैं, इंटरव्यू से आप क्या समझते हैं, यहाँ पे इसको बताना था। इसके गुण व दोषों की क्या करनी थी आपको, विवेचना करनी थी, ठीक है। चलिए नौवां नंबर प्रश्न, इसका जो है इसमें भी दो प्रश्न पूछा गया है। नौवे का एक कह रहा है कि प्रश्नावली क्या है आपको बताना है, प्रश्नावली तथा अनुसूची में अंतर स्पष्ट करना है, जो कि मैंने पहले ही आपके मॉडल पेपर में इन सारी चीज़ों के बारे में जानकारी दे दी थी, ठीक है। चलिए देखते हैं बी नंबर प्रश्न ये पूछ रहा था कि शून्य परिकल्पना क्या है आपको बताना है, इसके बारे में भी हमने जानकारी आपको मॉडल पेपर में दे दी थी और ये भी आपका दस दस नंबर का होने वाला था, ठीक है। तो इस प्रकार से आपका पूरा पेपर यहीं पे समाप्त हो जाता है। और अगर आपने अच्छे से किया है, आपकी राइटिंग अच्छी है, आपने हेडिंग्स वगैरह अच्छे से डाल रखी है, कॉपी को सजा के रखा है, अच्छे से लिखा है, पूरा पूरा जवाब दिया है, तो आपको पूरे के पूरे नंबर प्राप्त होने वाले हैं, ठीक है। और अगर आपने वैसे ही कर दिया कि बस भाई किसी तरीके से पेपर ख़त्म हो, काम ख़त्म हो, तो आपको नंबर भी उसी प्रकार से मिलेगा कि भाई किसी तरीके से इसको पास कर दिया जाए बस, ठीक है। तो चलिए आई होप ये सारी चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी। क्लियर है तो फटाफट वीडियो को लाइक करो, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल वाले आइकन को जरूर प्रेस कर दो, जिससे आपको सारी नोटिफिकेशन मिलती रहे और आप उनसे लगातार लाभान्वित होते रहें। तो चलिए अगले वीडियो में मिलते हैं नए जोश नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।